Hey everyone, AnuRaj family kitchen में आप सभी का स्वागत है। मैं आज आपके लिए व्रत की बहुत ही नई, यूनिक और हेल्दी रेसिपी लेके आई हूँ जो आपने शायद कभी नहीं बनाई होगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक कप साबूदाना, एक कटोरी, छोटी कटोरी साबूदाना ले था और उसे मैंने पानी में भिगो दिया था और एक से दो घंटे बाद हमारा साबूदाना अच्छी तरीके से फूल गया है। तो इसे हम पानी से धो लेंगे। उसके बाद जार में हम साबूदाने को डालकर और थोड़ा सा पानी डालकर हम इसका एक पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। और जिसको भी ये रेसिपी पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर हम साबूदाना को अच्छे से पीस लेते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए हमारा साबूदाना जो है वो पीस गया, इस तरीके का पेस्ट बनकर तैयार है। तो हम ले लेंगे एक बड़ा सा कटोरा या कोई भी बाउल, उसमें मैंने पेस्ट को निकाल लिया है। उसके बाद यहाँ पर मैंने एक आलू लिया है बड़े साइज का और उसको मैंने ग्रेट कर लिया है। ग्रेट किया ताकि इसमें कोई गुठलियाँ ना रहे और इसको भी हम उस पिसे पेस्ट में, साबूदाना के पेस्ट में डाल देंगे। अगर छोटा आलू तो आप जितना आप साबूदाना की क्वांटिटी है उसके अनुसार आलू लें। और साथ में यहाँ पर मैंने जीरा ले लिया है। अगर आप जीरा खाते हैं तो उसे डालिए, नहीं तो नहीं डालिए। यहाँ पर मैंने साथ में डाल दी है काली मिर्च का पाउडर पिसी हुई और थोड़ी सी हरी मिर्च। जो चीज़ आप व्रत में खाते हैं उन्हीं चीज़ों को यूज कीजिए, नहीं तो आप अदर चीज़ों को आप स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने डाल दी थी, मैंने थोड़ा सा खड़ा जीरा डाला और थोड़ा सा मैंने पिसा हुआ जीरा डाला है, तो उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और साथ में मैं डाल देती हूँ यहाँ पर सेंधा नमक और उसके साथ डाल दूँगी हरी धनिया की पत्ती। और उसके बाद हम डाल देंगे इसमें एक से दो चम्मच दही और उसके बाद थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे, थोड़ा सा डाल देंगे हम इसमें सिंघाड़े का आटा। तो यहाँ पर उसको हम डाल देंगे। उसके बाद हम बैटर को अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर मैं दही, दही और आटा डाल देती हूँ और उसके बाद हम इसको अच्छी तरीके से एक बैटर, गाढ़ा बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। बैटर को पतला नहीं रखेंगे। उसके बाद हम तवा ले लेंगे और तवे को गैस पे रखेंगे। तो देखिए हमारा बैटर बनकर तैयार हो गया है और इसमें हम डाल देते हैं घी थोड़ा सा। उसके बाद हम घी, जैसे ही तवा गर्म हो जाएगा तो हम बैटर को डालकर उसको अच्छे से फैला देंगे, जैसे हम चिल्ला बनाते हैं। तो यहाँ पर ये व्रत का चिल्ला बना रहे हैं। तो ये बहुत ही हेल्दी है और साथ में ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर हम घी डाल देते हैं और बैटर को हम चमचे की सहायता से डालकर उसको हल्के हल्के हाथों से फैला देंगे और इसको बिल्कुल धीमी आंच पर पकने के लिए छोड़ देंगे। हमें इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है कि हमें आँच को एकदम धीमी रखना है और उसके बाद हम इसको जल्दी से नहीं पलटेंगे जब तक कि एक साइड से अच्छी तरीके से पक नहीं जाएगा।
तब तक हम इसको पलटेंगे नहीं, बिल्कुल जब तवा छोड़ देगा तो आप इसको पलटिए और दोनों साइड से अच्छे से दोनों साइड से पका लीजिए और फिर इसको आपके चिल्ले बनकर तैयार हो जाएंगे बढ़िया से। व्रत में बहुत ही बढ़िया नाश्ता है। तो देखिए मैंने एक साइड से पलट लिया है, दिख रहा होगा निशान। अगर आप इसे पैन में बनाएंगे तो ये बहुत ही बढ़िया आता है। तो यहाँ पर ऐसे हम सारे चिल्लों को तैयार कर लेते हैं। और मैंने यहाँ पर टमाटर की चटनी रखी है, आप मूंगफली की चटनी ले लीजिए, टमाटर की चटनी ले लीजिए और उसके साथ इसको खाइए। और टमाटर की चटनी मैंने व्रत के अनुसार बिल्कुल इसमें सेंधा नमक, काली मिर्च और हरी मिर्च है बस, और कुछ नहीं है। तो आप या फिर आप मूंगफली की चटनी ले लीजिए, उनके साथ नाश्ते के तौर पे खाइए सुबह या शाम में, बहुत ही खाने में अच्छा लगता है और साथ में ये हेल्दी भी होता है। तो इस तरीके से इस बार व्रत में आप इसको एक बार इसको ज़रूर बनाइए और बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसे लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।